मिली जो तुम हमको बड़े नसीबों से, चुराया है मैंने किस्मत की लकीरों से। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं बहुत ही अच्छे से होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि मेरे गार्डन में एक प्यारा सा फूल खिला हुआ है जो आपके सामने है। देखिए फ्रेंड्स, कितना सुंदर लग रहा है hibiscus का फूल। तो फ्रेंड्स, मैं इसी hibiscus के बारे में बात कर रही थी कि इसमें किस कलर के फूल आएँगे और कब आएँगे, लेकिन फ्रेंड्स हमारा इंतज़ार ख़त्म हुआ और मैं बहुत खुश हूँ, इसलिए इन्हें देखकर हमको रहा नहीं गया और एक छोटा सा गाना गुनगुना दिए। तो फ्रेंड्स, कितना अच्छा लगता है कि जब छोटे छोटे पॉट्स में जो है सुंदर सुंदर फूल खिलते हैं तो मन को बहुत ही खुशी मिलती है। तो आज वो खुशी हमको मिली है, तो मैंने सोचा कि थोड़ा आप लोगों के साथ शेयर कर लूँ। तो फ्रेंड्स, मैं आज आप लोगों को बताऊंगी कि मैं hibiscus की कटिंग को कैसे लगाती हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, hibiscus की कटिंग को लगा देते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये है hibiscus की ब्रांचेस जिसको मैं छोटी-छोटी कटिंग करके लगाऊंगी। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, मैं इनकी जितनी पत्तियां हैं हटा दूंगी, फिर उसके बाद इसकी कलम करूंगी। कलम करने के बाद मिट्टी में लगाऊंगी। तो चलिए फ्रेंड्स, इनकी छोटी-छोटी कटिंग कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, मैंने hibiscus की सभी पत्तियों को हटा दिया और इनकी कलम बना ली। और इसके ऊपर से देखिए जो छाल थी मैंने इसको थोड़ा सा हटा दिया है। और मैं इनमें रूट हार्मोन्स नहीं लगाऊंगी क्योंकि इन्हें रूट हार्मोन्स की ज़रूरत नहीं है, ये बिल्कुल आराम से लग जाएंगे। तो फ्रेंड्स, फरवरी, मार्च और अप्रैल में आप hibiscus की कटिंग को, कटिंग को लगा सकते हैं, और नहीं तो बरसात में। अगर हम बरसात में इसकी कटिंग लगाते हैं तो थोड़ा सा डर रहता है फंगस का, तो इसलिए इस समय hibiscus की कटिंग बहुत ही अच्छी तरह से लग जाती है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम इसको लगा देते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं किसी अलग गमले में नहीं लगाऊंगी, यहाँ पे थोड़ी सी जगह बची हुई है इस गमले में, तो मैं इसी में लगाऊंगी। और इसमें पहले मैं hibiscus की दो तीन कटिंग लगाई थी जो अच्छी तरह से लग भी गई थी और उसमें छोटे-छोटे रूट्स भी बने थे, तो मैं निकाल कर किसी और को दे दी, क्योंकि जब भी मेरी कटिंग कोई एक्स्ट्रा होती है तो मैं, अ, बांट देती हूँ ताकि वो भी जो है, अ, अच्छे-अच्छे पेड़ पौधे लगा सकें। एक कटिंग मेरी यहाँ पे बची हुई है, मैंने इसको छोड़ दिया है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं इसको निकाल लेती हूँ और देखती हूँ कि इसमें रूट्स बनी है कि नहीं। तो चलिए फ्रेंड्स, इसको भी निकाल देते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इसमें बहुत ही अच्छी तरह से रूट्स बनी हुई है।
और इसको मैं दूसरे गमले में लगाऊँगी। तो इसको हम रख दे रहे हैं और जो कटिंग हम बनाए हैं उसको इसी में लगाएँगे। देखिए फ्रेंड्स, ये मिट्टी बहुत ही फोरस है और जब आप अलग से मिट्टी ले रहे हैं तो मिट्टी और बालू और थोड़ा सा कंपोस्ट, इन तीनों को मिलाकर अपनी कटिंग को लगा सकते हैं। अगर आप नॉर्मल मिट्टी में लगाना चाहते हैं तब भी जो है hibiscus की कटिंग बहुत ही आराम से लग जाएगी। तो मैं यहाँ पे hibiscus की कटिंग लगाऊँगी। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, करने के बाद इस तरह से हम तीनों कटिंग को लगा सकते हैं। और थोड़ा सा हम इसमें पानी डाल दे रहे हैं। पानी डालने के बाद फ्रेंड्स मैं इन्हें जो है साइड एरिया में रखूँगी, क्योंकि कोई भी कटिंग हो अगर हम फुल सनलाइट में रखते हैं तो जल्दी नहीं लगती है, तो इसलिए इन्हें जो है साइड एरिया में रखा जाएगा। तो फ्रेंड्स हमारी ये वीडियो आपको कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।